मुखं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातं हम वंदे परमानंद माधवम। एंगी पररूपम। आदुपसर्गात् एंगादौ धातु परे पररूपमेकादेशः स्यात्। प्रेजते उपोसति। अवर्णांत उपसर्ग से परे एंगादि धातु परे रहने पर पररूप एकादेश होता है। पररूप प्रारंभ है यहाँ। आदगुण से यहाँ आत की अनुवृत्ति आ रही है। उपसर्गादृति धातु सूत्र से उपसर्गात तथा धातु की अनुवृत्ति आ रही है। इसका विशेषण आत है। विशेषण से तदंत विधि कर अदंत अर्थ किया जाता है। धातु पद एंगी से जुड़ा हुआ है, एंगी विशेषण है। यस्मिन विधिस तदादि, यस्मिन विधिस तदादावल अलग्रहणे से तदादि की उपस्थिति कर एंगादौ अर्थ होता है। अतः वृत्ति में अवर्णांत उपसर्ग से परे एंगादि धातु परे रहने पर पूर्व पर के स्थान पर वृद्धि एकादेश हो, यह लिखा है। यह सूत्र वृद्धि का अपवाद है। एंगी पर रूपम, यहाँ वृद्धि प्राप्त होती है पर वृद्धि का अपवाद है ये। जैसे इसके दृष्टांत में देखिए, प्रेजते प्रजम एजते उपोसति उपजमा एसति इत्यवस्थायाम आद्गुण इति सूत्रेण गुणे प्राप्ते, वृद्धिरेचि इति सूत्रेण अत्र वृद्धि प्राप्ते, परंच तम प्रबाद्ये एंगी पूर्वरूपम इति सूत्रेण पररूपे। क्रमशः पररूप एकार पररूपे एकार ओकार्यो स्थाने, एकार और ओकार कर, एको ओकर, सॉरी एकार और ओकार के स्थान पर नहीं, ए को ओ होकर, जैसे प्र में प्र जमा एजते तो उस ए को ओ हो गया, उप जमा ओसती इसको भी ओ हो गया, तो प्रेजते उपोसती, पर रूप यानी बाद वाले जैसा, प्र जमा एजते उप जमा ओसती। आगे एक सूत्र आ रहा है अचोन्त्यादिटी। पाणिनि के अष्टाध्यायी के, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पाणिनि के अष्टाध्यायी के प्रथम अध्याय के प्रथम पाद का चौसठवां सूत्र। अचाम मध्य यो अंत्य स आदिर्यस्य तत्टी संज्ञा स्यात्। अचोन्त्यादिटी, अचों के मध्य जो अंत्य अच को, अचों के मध्य जो अंत्य अच, अच उसको तथा वह अंत्य अच जिसके, जिस व्यंजन के आदि में है उसको भी टी संज्ञा होती है, अचोन्त्यादि टी। पुनः देखिए, अचों के मध्य में जो अंत्य अच उसको तथा वह अंत्य अच जिसके, जिस व्यंजन के आदि में है उसको भी टी संज्ञा होती है या उसको टी संज्ञा होती है। जैसे राम में अंत्य अ आकार टी संज्ञक है तथा पयस, पयस में अस टी संज्ञक है, अचोन्त्यादि टी। आगे एक वार्तिक है, ये टी संज्ञा विधायक सूत्र है अचोन्त्यादि टी। इसी के अंतर्गत आप देखिए सकंदवादी सुपर रूपम वाच्यम वार्तिक है। तच्चटे सकंदु करकंदु मनीषा आकृति गणोयम मार्तंडः। सकंदवादी सुपर रूपम वाच्यम, सकंदु आदि सकंदुआदि गण पठित शब्दों के आगे रहने पर टी के स्थान पर पर रूप होता है। टी संज्ञक वर्ण हमने अचोन्त्यादि टी में समझा। अब यहाँ ये वार्तिक कह रहा है कि सकंदु आदि गण पठित शब्दों के आगे रहने पर टी के स्थान पर, यानी जिसकी टी संज्ञा हुई है उसके स्थान पर पररूप होता है, बाद वाले जैसा हो जाता है।
यह पररूप टी के स्थान पर होगा। सकंदु, करकंदु। अब आप देखिए, सक जमा अंधु, इस अवस्था में सकंदवादी सुपर रूपम वाच्यम। वार्तिक द्वारा टी के स्थान पर पररूप हुआ, यानी कि बाद वाले जैसा हो गया। शकंदु, वैसे ही करकंदु, करक जमा अंदु इत्यवस्थायाम, इस अवस्था में करक के अंत में आकार है कि आकार की अचोन्त्यादि टी से टी संज्ञा हुई और सकंदवादी सुपररूपम वाच्यम से उस टी के आकार, टी के स्थान पर आकार यानी कि पररूप करने पर सरकन करकंदु बना। आप इनको जब Sanskrit में लिखेंगे, सकंदु, सक जमा अंदु इत्यवस्थायाम अचोन्त्यादि टी इति सूत्रेण ककारस्थ अकारस्य टी संज्ञायाम सकंदवादी सुपर रूपम वाच्यम इति वार्तिकेन पररूपे अ जमा अ बराबर अ सकंदु इति रूपम सिद्धम। करकंदु करक जमा अंदु इत्यवस्थायाम अचोन्त्यादि टी इति सूत्रेण अकारस्य टी संज्ञायाम सकंदवादी सुपर रूपम वाच्यम इति वार्तिकेन पररूपे करकंदु इति रूपम सिद्धम। सकंदु सक देश का कुआ, करकंदु करक देश का कुआ। मनीषा, ये परीक्षा में पूछा जाता है बच्चों, मनीषा मनस जमा ईशा इत्यवस्थायाम मनस इत्यस्य टे अस, यहां अस की टी संज्ञा होती है ना, मनस इत्यस्य टी संज्ञायाम अस इत्यस्य टी संज्ञायाम सकंदवादिषु पररूपम वाच्यम इति वार्तिकेन अत्र पररूपे पररूप इकारे करते, इकार भी लिखेंगे, मनीषा इति रूपम सिद्धम। मार्तंडः मृत जमा अंडः इत्यवस्थायां सकंदवादिषु पररूपम वाच्यम इति वार्तिकेन पररूपे कृते मृत जमा अंडः इति जाते। तस्मादणि आदौ वृद्धौ च कृत्वा मार्तंडः, यहाँ अण आदिवृद्धि करके मृतंड बनता है तो उसको आदिवृद्धि होने पर मार्तंड हो जाएगा।
आगे एक सूत्र है ओमांगुश्च, ओमी आंगी चात परे पररूप में एकादेश स्यात्। शिवायं नमः शिवेहि। ओमी आंगी चात परे पररूप में एकादश स्यात्। अवर्ण से परे ओम और आंग हो तो पररूप एकादेश होता है। शिव एही, शिव जमा एही। अवर्ण से परे ओम एवं आंग हो तो पररूप एकादेश होता है। शिव जमा एही। ओमांगोश्च सूत्र पाणिनि के अष्टाध्यायी के छठे अध्याय के पहले पाद का पिचानवा नाइन्टी फाइव सूत्र है। आगे एक सूत्र है अंतादिवच। अंतादिवच हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे।